वेलकम दोस्तों, मैं YouTube channel PP study centre 9395 में। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मैंने यूथ का Reasoning book से एनालॉजी चैप्टर से आप लोगों को 30 क्वेश्चन का एक वीडियो डाले हैं, जो कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए तथा बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं तो आपको पहले सबसे पहले जाए। और इस बुक का संपूर्ण हल मैं करने जा रहा हूं, पार्ट बाय पार्ट, एकदम चैप्टर बाय चैप्टर, हर एक एकदम चैप्टर का वीडियो बनाकर डाल देंगे। सो आप लोग का बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आइए बिना देर किए हुए हम लोग 31 यानी कि 31 नंबर से क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं। तो एनालॉजी चैप्टर से Reasoning है हम लोग का 31 नंबर क्वेश्चन। देखिए स्क्रीन पर 31 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है ताप, ताप अनुपात शीतल समानुपात क्या होगा। तो देखिए जिस प्रकार हीट यानी कि गर्म यानी कि टेम्परेचर का उल्टा विलोम शीतल होता है, कोल्ड होता है यानी कि ठंडा होता है, उसी प्रकार कह रहा है कि इसी के प्रकार इसका समान कौन सा होगा। तो इसके प्रकार देखिए आप लोगों को पतला, पतला यानी कि थिन, पतला, पतला अनुपात, पतला अनुपात मोटा होगा, पतला अनुपात मोटा, मोटा होगा। तो जिस प्रकार ताप का उल्टा शीतल है, उसी प्रकार पतला का उल्टा विलोम शब्द क्या होगा, मोटा होगा। तो ऑप्शन में आप लोग का B is the right answer. आइए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं 32 नंबर, कह रहा है कि सादृश्यता को पूरा करें, सादृश्यता को पूरा करें, शोक अनुपात खुशी, शोक अनुपात खुशी बोल रहा है समानुपात संशय, समानुपात संशय अनुपात क्या होगा। तो जिस प्रकार शोक का विलोम शब्द, जिस प्रकार शोक का विलोम शब्द खुशी होता है, तो उसी प्रकार संशय <coughs> संशय का विलोम शब्द संशय रहित होगा। संशय का विलोम शब्द संशय रहित होगा, संशय रहित होगा। तो आप लोग का ऑप्शन में देखिए option C is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। थर्टीन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है उस विकल्प का, सॉरी दोस्तों थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन बोल रहा है उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से ठीक उसी प्रकार से संबंधित है जैसे कि दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। कार्य अनुपात जूल, कार्य अनुपात जूल, कार्य अनुपात जूल, तो बोल रहा है पावर अनुपात क्या होगा, पावर अनुपात का होगा। तो कार्य का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल। कार्य का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल। तो पावर का एसआई मात्रक फिर क्या होगा? तो पावर का एसआई मात्रक वाट, पावर का एसआई मात्रक वाट होगा। पावर का एसआई मात्रक क्या होगा? वाट होगा। तो आप लोग का option number C is the right answer. अब आइए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन करें। परिवहन अनुपात माल, परिवहन अनुपात माल करे कि समानुपात बैंक, बैंक अनुपात क्या होगा। तो जिस प्रकार परिवहन के द्वारा माल को ढोया जाता है, जिस प्रकार परिवहन के द्वारा माल को ढोया जाता है, उसी प्रकार लेन देन के लिए हम बैंक में क्या जमा करते हैं? तो धन जमा करते हैं, अपना पैसा जमा करते हैं। तो आप लोग का option number A is the right answer. अब आइए आप लोग को नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। कह रहा है कि नीचे दिए गए शब्दों के जोड़ों में से समरूप शब्द युग का चयन करें। संक्रांति, संक्रांति, संक्रांति अनुपात आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश समानुपात नहीं, इसके इसी के बराबर पूछ रहा है कि क्या होगा, इसके समरूप क्या होगा। तो देखिए, जिस प्रकार आंध्र प्रदेश में संक्रांति पर्व को मनाया जाता है, उसी प्रकार आप लोग को केरल में ओणम पर्व होता है, ओणम पर्व होता है, उसी को मनाया जाता है। तो ओणम, ओणम पर्व होता है जो केरल में मनाया जाता है। तो ये जो पर्व है ओणम केरल का, वो संक्रांति के समरूप है, इसलिए आपका ऑप्शन, इसलिए option A is the right answer. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन कीजिए। पहिया अनुपात तिल्ली, पहिया अनुपात तिल्ली, पहिया अनुपात तिल्ली, तो समानुपात पंखा अनुपात क्या होगा, पंखा अनुपात क्या होगा। तो देखिए, जिस प्रकार से साइकिल में पहिया होता है तो पहिए में तिलियां, जिसे बोला जाता है स्कोप, साइकिल के पहिया में स्कोप को अंग्रेज अंग्रेजी हिंदी में स्कोप को हिंदी में तिल्ली बोला जाता है। उसी प्रकार ठीक पंखा जो होता है कहाँ लगता है, तो कमरे में। पंखा जो कहाँ रहता है, नहीं सॉरी, कमरे में जो पंखा लगा हुआ होता है वो किस में लगा होता है, वो किस में लगा होता है, तो विंग्स में, यानी कि पंख में। तो क्या होगा आप लोग का आंसर, पंख। तो पंखा के कौची होता है, पंख, तीन गो चार गो चाहे जय गो, उसे डायना बोला जाता है, विंग्स बोला जाता है। तो आप लोग का आंसर क्या होगा, पंख। तो ऑप्शन में देख लीजिए क्या है, सी। तो C is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि हंसो अनुपात हंसो, हंस अनुपात हंसो, हंस अनुपात हंसो, हंस अनुपात हंसो। अब वो बोल रहा है कि समानुपात में क्या होगा, समानुपात में क्या होगा, इस जोड़ी का चयन करना है, इससे संबंधित जोड़ी का चयन करना है। तो हंस का विलोम शब्द, बहुवचन शब्द क्या है, हंसो। क्या है बहुवचन शब्द, हंसो। तो उसी प्रकार पतलून, उसी प्रकार क्या होगा, पतलून का बहुवचन पतलूनो, क्या होगा, पतलूनो। तो ऑप्शन में देखिए D is the right answer, D is the right answer आप लोग का होगा। चला अब आइए मेरे प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि समरूप जोड़ी का चयन करें। बढ़ई, बढ़ई जिसे कारपेंटर बोला जाता है, हथौड़ी, हथौड़ी। तो अब बोल रहा है कि इसके समरूप बढ़ई जो है, बढ़ई का अपना काम में औजार क्या होता है? हथौड़ी। उसी तरह नलसाज, नलसाज, नलसाज अनुपात पाना होगा। उसी तरह नलसाज अनुपात पाना आप लोग का आंसर होगा। तो option number C is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है होटल अनुपात मेन्यू, होटल अनुपात मेन्यू, होटल अनुपात मेन्यू, होटल अनुपात मेन्यू समानुपात पुस्तकालय, पुस्तकालय समानुपात क्या होगा? समानुपात जिस प्रकार होटल में मेन्यू मिलता है, भोजन सामग्री, भोजन की सूची मिलता है खाने के लिए कि आप क्या खाइएगा, उसी प्रकार पुस्तकालय में कैटलॉग होता है। पुस्तकालय में क्या होता है? कैटलॉग होता है। पुस्तकालय में क्या होता है? कैटलॉग होता है। आपका आएगा और कौन सी बुक आपको लेना है, पुस्तकालय में कौन सी पुस्तकालय की सूची को देखना है, वो उसी को हम बोलते हैं कैटलॉग। तो आप लोग का option D is the right answer. आप लोग का आंसर हो जाएगा D is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। कह रहा है कि अनाज अनुपात ढेर, अनाज अनुपात ढेर, अनाज अनुपात ढेर कह रहा है, अनाज अनुपात ढेर कह रहा है। तो समानुपात, समानुपात कागज अनुपात क्या होगा? कागज अनुपात क्या होगा? तो जिस तरह, जिस तरह अनाज का एगो ढेर होता है, उसी तरह कागज का एक क्या होगा? बंडल होगा। उसी तरह कागज का एक क्या होगा? बंडल होगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दे रहा है। कह रहा है कि प्रकाश अनुपात अंधा, प्रकाश अनुपात अंधा समानुपात भाषण समानुपात क्या होगा? तो जिस प्रकार जिस प्रकार प्रकाश का संबंध अंधा से है, उसी प्रकार भाषण, अब देखिए जिसको प्रकाश दिख रहा है उसको कह रहा है कि अंधा बिल्कुल नहीं दिख रहा है, उसी तरह भाषण, तो भाषण कौन नहीं दे पाएगा? तो गूंगा नहीं दे पाएगा। कौन नहीं दे पाएगा? गूंगा। तो आप लोग का option A is the right answer. <coughs> आइए दोस्तों 42 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। जापान अनुपात ग्रीन तीतर, जापान अनुपात ग्रीन तीतर दिया है, तो समानुपात भारत अनुपात क्या होगा? भारत अनुपात क्या होगा? जिस तरह जापान का राष्ट्रीय पक्षी तीतर है, उसी तरह भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? मोर है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? मोर है। तो आप लोग का option C is the right answer हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। हाइग्रोमीटर अनुपात आर्द्रता, हाइग्रोमीटर अनुपात आर्द्रता समानुपात बैरोमीटर, बैरोमीटर अनुपात क्या होगा? अनुपात क्या होगा? जिस तरह हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापा जाता है, उसी तरह बैरोमीटर से दाब मापा जाता है, उसी तरह बैरोमीटर से दाब को मापा जाता है। तो आप लोग का option number B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। कह रहा है कि मलेरिया अनुपात मच्छर, नहीं ऑप्शन हैजा अनुपात, क्वेश्चन में है हैजा अनुपात पानी, हैजा अनुपात पानी, तो कह रहा है कि इसकी के समान कौन होगा? तो जिस तरह हैजा हैजा पानी से होने वाला रोग है, जिस तरह हैजा पानी से होने वाला रोग है, उसी तरह उसी तरह मलेरिया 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 मच्छर से मच्छर से होने वाला रोग है। उसी तरह मलेरिया जो है मच्छर से होने वाला रोग है। तो आप लोग का option number A is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। <coughs> पर्वत अनुपात घाटी, पर्वत अनुपात घाटी समानुपात दुश्मन, दुश्मन अनुपात क्या होगा? तो जिस तरह, जिस प्रकार पर्वत का विलोम घाटी है, उसी तरह दुश्मन का विलोम कौची होगा? दोस्त होगा। उसी तरह दुश्मन का विलोम क्या होगा? दोस्त होगा। तो C is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। चेहरा अनुपात अभिव्यक्ति, चेहरा अनुपात अभिव्यक्ति समानुपात हाथ अनुपात क्या होगा? हाथ अनुपात क्या होगा? तो जिस प्रकार चेहरे से अभिव्यक्ति मतलब एक्सप्रेशन दी जाती है, उसी प्रकार हाथ से क्या दिया जाएगा? इशारा दिया जाता है। उसी प्रकार हाथ से क्या किया जाता है? इशारा किया जाता है। तो B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है घन अनुपात वर्ग, घन अनुपात वर्ग समानुपात वर्ग अनुपात क्या होगा? वर्ग अनुपात क्या होगा? तो देखिए जिस प्रकार घन वर्गों के संयोजन से बनता है, जिस प्रकार घन वर्गों के संयोजन से बनता है, ठीक उसी प्रकार वर्ग जो होता है रेखा से बनता है। उसी प्रकार वर्ग जो होता है रेखा से बनता है। किससे बनता है? रेखा से। तो B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। बोल रहा है कि जंगल अनुपात चिड़ियाघर, जंगल अनुपात, जंगल अनुपात चिड़ियाघर, बोल रहा है जंगल अनुपात चिड़ियाघर, तो समानुपात समुद्र अनुपात क्या होगा? समुद्र अनुपात क्या होगा? तो देखिए जिस प्रकार जंगली जीवों को चिड़ियाघर में रखा जाता है, उसी प्रकार समुद्री जीवों को एक्वेरियम में रखा जाता है। कहाँ रखा जाता है? एक्वेरियम में रखा जा रखा जाता है, एक्वेरियम में रखा जाता है। तो आप लोग का option B is the right answer. अब आइए आप लोग को क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। पृथ्वी अनुपात सूर्य, पृथ्वी अनुपात सूर्य समानुपात क्या करे कि समान संबंध क्या होगा, इसी के समान क्या होगा। तो देखिए जिस प्रकार पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, उसी प्रकार ठीक चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो क्या लिखेंगे? चंद्रमा अनुपात पृथ्वी, पृथ्वी, चंद्रमा अनुपात पृथ्वी। तो आप लोग का आंसर होगा B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कौन सा शब्द नीचे दिए गए संबंध को सर्वोत्तम ढंग से पूर्ण करता है? चार मीनार, चार मीनार, चार मीनार इंडिया में है, I N D I A. उसी प्रकार कह रहा है कि P Y R A, P Y R A M I D, pyramid कहाँ है? तो पैरामिड चंदा वैक्सीन इंग्लैंड, इसका आंसर होगा E G Y P T. तो आप लोग का ऑप्शन में B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि सुई अनुपात सिलाई करना, सुई अनुपात सिलाई करना, सिलाई करना समानुपात चाकू, चाकू अनुपात क्या होगा? तो जिस तरह से सुई से सिलाई करते हैं उसी तरह चाकू से क्या करते हैं, काटते हैं। तो काटना, तो B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। पेन समानुपात, पेन अनुपात लिखना, पेन अनुपात लिखना, पेन अनुपात लिखना समानुपात चाकू, चाकू। देखिए जिस प्रकार पेन से लिखते हैं उसी प्रकार चाकू से क्या लिखेंगे, चाकू सॉरी चाकू से क्या करेंगे, काटेंगे। काटना होता है, चाकू से क्या होता है, काटना होता है। तो C is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा पद पहले शब्द से। बिल्ली अनुपात बिल्ली का बच्चा, बिल्ली अनुपात बिल्ली का बच्चा, बिल्ली का बच्चा, तो समानुपात भेड़। देखिए जिस तरह बिल्ली के बच्चा, बिल्ली के बच्चा को बिल्ली के बच्चा बोला जाता है, उसी तरह भेड़ के बच्चा को क्या बोला जाएगा, उसी तरह भेड़ के बच्चा को क्या बोला जाएगा, मेमना। उसी तरह भेड़ के बच्चा को बोला जाता है मेमना। तो आपका option B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है मकान अनुपात घर, मकान अनुपात घर, मकान अनुपात घर समानुपात दोष अनुपात क्या होगा? दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। जिस तरह, जिस प्रकार मकान का संबंध घर से है, उसी तरह दोष का संबंध संदोष से होगा। क्या से होगा? संदोष से होगा। तो B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ओडोमीटर अनुपात गति, ओडोमीटर अनुपात गति, तो कह रहा है कि समानुपात ए मीटर, ए मीटर अनुपात क्या होगा? तो जिस प्रकार ओडोमीटर से वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी को मापता है, उसी प्रकार ए मीटर धारा को मापता है। क्या को मापता है? धारा को मापता है, <coughs> यानी कि करंट को मापता है। धारा को क्या होता है बोला जाता है? करंट। तो इसमें धारा को ही करंट बोला जाता है। तो आपका option number C is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। हॉकी अनुपात मैदान, हॉकी अनुपात मैदान, तो समानुपात बैडमिंटन, बैडमिंटन कहाँ खेला जाएगा? कह रहा है कि जिस प्रकार हॉकी मैदान में खेला जाता है, उसी प्रकार बैडमिंटन कोर्ट पर खेला जाता है, कोर्ट पर खेला जाता है। तो आप लोग का option D is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापान अनु जापान अनुपात येन, जापान अनुपात येन समानुपात कोरिया क्या होगा? तो देखिए जिस प्रकार जापान की मुद्रा येन है, उसी तरह कोरिया का मुद्रा वान है। कोरिया का मुद्रा क्या है? वान है। तो आप लोग का ऑप्शन हो जाएगा A is the right answer, A is the right answer. अब आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 58 बोल रहा है कि आर्मी अनुपात सैनिक, आर्मी अनुपात सैनिक समानुपात गैलेक्सी, गैलेक्सी अनुपात क्या होगा? तो देखिए जिस प्रकार आर्मी में सैनिक होते हैं, उसी प्रकार गैलेक्सी पूरा ब्रह्मांड में क्या होते हैं? ग्रह होते हैं। क्या होते हैं? गैलेक्सी में ग्रह होते हैं। तो option C is the right answer.
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है 59, कह रहा है प्रार्थना अनुपात मंदिर, प्रार्थना अनुपात मंदिर समानुपात रसोईया, रसोईया। देखिए क्या बोल रहा है कि जिस प्रकार प्रार्थना मंदिर में किया जाता है उसी प्रकार रसोईया, रसोईया, रसोईया और
दबाई ना उसे दबा दे हो जाए।
जिस प्रकार जिस प्रकार मंदिर में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं उसी प्रकार रसोईया, रसोईया, रसोईया में कौन जाएगा? तो रसोई जाएगा। कौन जाएगा? रसोई जाएगा, रसोई जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी नंबर बोल रहा है कि उस पद का चयन कीजिए जो तीसरे पद से उसी तरह संबंधित है जिस तरह दूसरा पद पहले शब्द से। कह रहा है कि जापान अनुपात टोक्यो, जापान अनुपात टोक्यो समानुपात चीन। देखिए इसमें क्या है, जिस तरह जापान की राजधानी टोक्यो है उसी तरह चीन की राजधानी कहाँ है? तो सभी लोग को याद है चीन की राजधानी बीजिंग है। तो चीन की राजधानी बीजिंग है। तो आपका option number C is the right answer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, कह रहा है कि कुर्सी अनुपात फर्नीचर, कुर्सी अनुपात फर्नीचर, कुर्सी अनुपात फर्नीचर समानुपात शर्ट, समानुपात शर्ट। तो शर्ट अनुपात क्या होगा? तो देखिए जिस प्रकार कुर्सी फर्नीचर के अंतर्गत आता है, जिस प्रकार कुर्सी फर्नीचर के अंतर्गत आता है उसी प्रकार शर्ट जो है कपड़ा, शर्ट जो है कपड़े के अंतर्गत आएगा, गारमेंट के। कपड़े को क्या बोला जाता है? गारमेंट। तो गारमेंट के अंतर्गत आएगा, इसे कपड़ा भी बोला जाता है। तो आपका option number B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है समझ अनुपात तर्क, समझ अनुपात तर्क समानुपात डूपे, डूपे अनुपात क्या होगा? तो जिस प्रकार से समझ का तर्क से संबंध है उसी तरफ डूपे मतलब है धोखा देना, तो धोखा देना का संबंध कौन से होगा? कौन मतलब भी होता है धोखा देना, तो कौन से होगा, क्या से होगा? कौन से। तो इसे लिख दीजिए कौन, कौन कहाँ है? बी, तो B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है ध्वनि अनुपात कान, ध्वनि अनुपात कान समानुपात खुशबू, खुशबू अनुपात क्या होगा। तो जिस प्रकार कान से ध्वनि को हम सुनते हैं उसी प्रकार नाक से हम क्या सुनेंगे, खुशबू को। उसी प्रकार हम नाक से क्या सुनेंगे, खुशबू को। तो B is the right answer. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है <coughs> चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र अनुपात ओस्ट्रेड, ओस्ट्रेड समानुपात शक्ति अनुपात क्या होगा। तो जिस प्रकार, जिस प्रकार चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित वैज्ञानिक हैंस क्रिश्चियन ने, हैंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड हैं, उसी प्रकार शक्ति से संबंधित वैज्ञानिक जेम्स वाट, जेम्स वाट थे। तो आप लोग का ऑप्शन नंबर।